हेलो डियर स्टूडेंट्स, अब हम करें नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्या है, if x is a real, अगर x रियल है तो आपको बताना है इसकी वैल्यू क्या होगी। ठीक है, x की वैल्यू रियल होने के लिए इसकी वैल्यू किसके अंदर बिलोंग्स करनी चाहिए, वो अपने को चारों में से ऑप्शन टिक करके बताना है। ठीक है स्टूडेंट, तो क्या दे रखा है देखो, अपने y के इक्वल लेट करेंगे इसको, मतलब रेंज बतानी है। Y is equal to अपने को क्वेश्चन में गिवन है क्या, x upon x square minus five x, x upon x square minus five x plus nine, ये दे रखा है। ठीक है, अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए तो x square into y five x y plus nine y is equal to में आ गया एक्स। तो एक्स स्क्वायर वाई माइनस ये एक्स इधर आके कॉमन आ जाएगा एक्स, तो ये आ जाएगा five y plus one plus nine y is equal to में जीरो। क्लियर है यहाँ तक? अब देखो x उसने बोला है रियल है, तो रियल है तो फॉर्मूला होता है श्रीधराचार्य से b square minus four a c greater than equal zero. तो b क्या है देखो, x के साथ होता है ये b, माइनस का है, माइनस का स्क्वायर करेंगे तो प्लस हो जाएगा, तो फाइव वाई प्लस वन का स्क्वायर आ गया, माइनस फोर इंटू ए कितना है देखो, ए है वाई और सी है nine y, y into nine y equal to में जीरो, ग्रेटर देन इक्वल जीरो। इसका स्क्वायर खोलिए तो five y square, five two जा टेन वाई प्लस वन, माइनस का आ जाएगा थर्टी सिक्स वाई स्क्वायर। ठीक है, तो ये आ जाएगा क्या, माइनस का ट्वेंटी फाइव, थर्टी सिक्स में से ट्वेंटी फाइव किया कितना आ जाएगा, eleven y square plus ten y plus one greater than equal zero. ये वाई स्क्वायर नेगेटिव नहीं होना चाहिए, इसलिए इसको पॉजिटिव बनाने के लिए पूरी इक्वेशन को माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं, और माइनस से मल्टीप्लाई करने के बाद साइन चेंज हो जाएगा, ये इनइक्वलिटी चेंज हो जाएगी, तो eleven y square minus ten y minus one ये हो जाएगा लेस देन इक्वल जीरो। अब इसके फैक्टर कर लीजिए, तो क्या आएँगे, एक तो आएगा इलेवन वाई और एक आएगा प्लस का वाई, ठीक है। इलेवन वाई कॉमन आने के बाद वाई माइनस वन, इसमें से वन कॉमन ले लीजिए तो वाई माइनस वन, तो ये आ जाएगा eleven y plus one and y minus one. तो दो वैल्यू आ गई वाई की, एक तो आ गई वन और एक आ गई माइनस का वन बाय इलेवन, ठीक है। तो ये पुट कहाँ करेंगे, इसकी एक लाइन बनाएँगे, एक तो है वन और माइनस का वन अपॉन इलेवन, ठीक है। अब इसको अपने को नेगेटिव चाहिए तो नेगेटिव वैल्यू देखो इसको ऐसे करते हैं, ये प्लस ये माइनस ये प्लस, तो इस इंटरवल में ये वैल्यू नेगेटिव आएगी, चाहे आप इसमें वैल्यू रख के देख लेना, ठीक है। तो इसका जो आंसर आएगा माइनस वन बाई इलेवन और वन, ये वाला ब्रैकेट क्यों आया, क्योंकि इक्वल का साइन है, ठीक है। तो ये देख लो, तो इसका जो आंसर है स्टूडेंट वो आ जाएगा minus one by eleven to one. कौन सा है आपको देखने पे मिल रहा होगा, ये बी इसका ऑप्शन सही आ रहा है स्टूडेंट, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये करके दिखाना था, कोई भी वैल्यू दे रखी होगी उसको y के इक्वल लेट करोगे, अगर रियल है तो b square minus four a c greater than equal zero, और फिर उसके बाद आपको क्या करना है, y की वैल्यू निकालनी है, प्लस माइनस इंटरवल निकालने हैं, तो उससे आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। Thank you.